अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज भी आज के टॉपिक में मैं मुझे ज़्यादा इल्म नहीं बोल को हाफिज़ साहब को बिठा लिया अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग जान सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह उनका इंट्रोड्यूसिंग ऑलरेडी बार बार दे चुके कहीं को टाइम वेस्ट करना बोल के नहीं देते सलाम करते सीधी बात पर आ जाते इंशाअल्लाह। तो मेरा क्वेश्चन है हाफिज़ साहब से और तमाम हाफिज़ साहबान से अल्हम्दुलिल्लाह और मेरे भाई से भी उनको भी एक नसीहत है इसमें। मैं अनपढ़ रहने से हाफिज़ के साथ उसके हकीकत क्या है दलील क्या है उन्हें बताते इंशाअल्लाह। मेरे क्वेश्चन में आंसर रहेंगे आप लोगों को इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हमें मस्जिद को जा रहे पैखाना कर रहे पेशाब को जा रहे उसकी साफ़ सफ़ाई का जिम्मा कौन फर्स्ट? और मस्जिद में आपको वज़ू को पानी दिया जा रहा मैट दिया जा रहा हाफिज़ साहब की पीछे हमें नमाज़ पढ़ हमने तो नमाज़ नहीं आती तो उनके पीछे पढ़ को हमें नमाज़ को मुकम्मल कर ले अल्हम्दुलिल्लाह तो उनकी फ़ीस कौन पे करते? इसके बारे में मेरी चर्चा है तो इंशाअल्लाह चलो सीधे हाफिज़ साहब से बात करेंगे इसकी साफ़ सफ़ाई का जुम्मा कौन मोहल्ले की जिम्मा कौन मोहल्ले की मस्जिद है हमें साफ़ सफ़ाई का ख्याल नहीं कर रहे खाली जा रहे मस्जिद में कचरा कूड़ा करके निकल जा रहे साफ़ सफ़ाई का ख्याल नहीं। इसके बारे में हाफिज़ साहब से डायरेक्ट पूछना चाहता हूँ बहुत साल से मेरा क्वेश्चन है इंशाअल्लाह सीधे मुद्दे पर जाएँगे हाफिज़ साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाफिज़ साहब इसके सिलसिले से आप कुछ मेरे को कुरान हदीस से पेश करो।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अत-तुहूरु शत्रुल ईमान। आपने जैसा सवाल किया कि मस्जिद की सफ़ाई कौन करना, ऐसा सवाल करना था आपको। आपको सवाल ऐसा करना था, मस्जिद की सफ़ाई कौन करे, मस्जिद का सफ़ाई कौन करना, इमाम करना, मुअज़्ज़िन करना, मस्जिद के ट्रस्टियाँ करना, कि सब लोग मिल करके करना, ऐसा सवाल करना था आपको, है ना।
माफ़ी साहब जी। जी। जी जी। जी जी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी माफ़ी चाहता हूँ जी जी जी।
मस्जिद का लेटरिन बाथरूम है वो कौन साफ़ करना, इमाम साफ़ करना कि मुअज़्ज़िन साफ़ करना?
जी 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 आप सब गुस्ताखी ये क्या मौजन करना आप थोड़े लोग बोलते है मौजन को रखे ना हुई सैलरी दे रहे ना हुई क्या दे रहा हुई सैलरी बहुत बड़ी सैलरी दे रहा मान तुम्हें अच्छी बात है भाई ओके। आ, तो मेरा क्वेश्चन ये है मेरी प्रॉब्लम ये है क्या लेटरिन बाथरूम साफ क्या मौजन साफ़ करेंगे अब? अब किसे तो ढूंढते हैं हमें म्यूनसिपालिटी वाले को बहुत जगह मस्जिद में नहीं मिलते वो लोग वो लोग मिले तो भी पैसा देना है उनको कहाँ से ला के देते? मैं गंदगी करूँ हाफिज़ साहब मैं गंदगी करूँ मैं करना ना साफ तो कहीं को मैं म्यूनसिपालिटी वाले को बुलाऊँ उसे एक्स्ट्रा पैसे दूँ? क्या गवर्नमेंट क्या तो बोले उसे मस्जिद जाको साफ सफ़ाई करवा क्या तो बोल को नहीं ना क्या हाफिज़ साहब से करूँ? करूँ किससे तो करूँ करना मेरे को चाहिए ना। तो इससे जी माफ़ी चाहता हूँ मैं चंद मेरे मोटे सवाल रहते थे से तुम्हें थोड़ा बहुत ये करके बात करो।
तो बहरहाल मस्जिद की सफ़ाई के ताल्लुक़ से जो आपका सवाल है, कुरान हदीस की रोशनी में इंशाअल्लाह जवाब देने की कोशिश करूँगा।
जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी।
मैंने आपके सामने एक हदीस पढ़ी है, अत-तुहुर शतुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है, सफाई आधा ईमान है।
जी। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। जी।
यानी जिस अंदर, जिस इंसान के अंदर अगर सफाई का है रुझान है, जहनीत रखता है, साफ़ सुथरा रहता है, तो उसका आधा ईमान रहता, हदीस कहती है।
जी।
लेकिन यहाँ सवाल यह होना चाहिए, मस्जिद को सफाई कौन करे?
जी।
मुअज़्ज़िन करे, इमाम करे, ट्रस्टियाँ करे, या सब लोग मिल करके करें?
हम्म। जी जी।
तो इसकी रोश जो है, इसका सवाल यह है, इसका जवाब, इस सवाल का जवाब ये है कि मस्जिद सब मिलकर साफ़ करना चाहिए, है ना।
अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह कोशिश करिए। जी।
अगर मस्जिद की साफ़ सफाई में सिर्फ मुअज़्ज़िन को हम अगर देते हैं, सफाई करने को कहते हैं, तो कोई भंगी नहीं है मुअज़्ज़िन।
जी। जी।
मुअज़्ज़िन क्या मुअज़्ज़िन है? और मुअज़्ज़िन का मकाम मालूम है?
जी। नहीं
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे लंबी गर्दन अगर किसी की होगी तो मुअज़्ज़िन की होगी।
अल्लाहु अकबर।
अब उसे हम क्या काम करा रहे हैं?
जी।
लेटरिन साफ़ करा रहे हैं, उसको हम भंगी समझ रहे हैं।
अल्लाह। जी। मतलब ये क्या रहता है साहब?
मुअज़्ज़िन का इतना ऊंचा मकाम,
भंगी मतलब क्या है?
भंगी जो लेटरिन साफ़ करने वाला होता है, गटर साफ़ करने वाला, उसको भंगी हम बोलते हैं।
हाँ, उसको भंगी बोलते जी, उसको भंगी बोलते हैं यूपी यूपी के लैंग्वेज में।
हाँ, हम उर्दू में उर्दू में उर्दू में भंगी बोलते हैं उसको।
हाँ हाँ, हाँ। और जो मैं पहले बोला ना म्युनिसिपालिटी म्युनिसिपालिटी वाले बोल के बोला ना, तो मैं जी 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 अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह
हाँ, वो जो कचरा झाड़ने गटर साफ़ करने वाले रहते हैं उसको भंगी बोलते हैं।
जी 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 जी।
आम भाषा में भंगी ही बोलते हैं उसको।
जी मैं मतलब भंगी मतलब वो ये पीते ना, भंगी मतलब ऐसा कुछ समझा मैं जी जी माफ़ी चाहता हूँ।
वो नहीं, वो वो नहीं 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 नहीं, भंगी वो नहीं, भंगी वो जो गटर साफ़ करता है, लेटरिन बाथरूम साफ़ करता है, उसको भंगी भंगी बोलते हैं।
जी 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 भांग भंगी को भांग को मिला दिया मैं भांग को जी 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 माफ़ी चाहता जी कंप्लीट।
हाँ हाँ, तो ये मुअज़्ज़िन कोई नौकर नहीं, हमारा गुलाम नहीं है, वो अल्लाह का गुलाम है।
जी जी जी। जी अल्हम्दुलिल्लाह।
मुअज़्ज़िन किसका गुलाम है?
अल्लाह का गुलाम।
ना मस्जिद के सदर का गुलाम है, ना मस्जिद के ख़जाने के गुलाम है, किसी का गुलाम नहीं, वो अल्लाह का गुलाम है।
जी। जी। जी माशाअल्लाह। जी।
पांच टाइम जो अल्लाह के लिए बुलाता है, जिसकी लम, सबसे लंबी गर्दन क़यामत के दिन होगी, उसको हम लेटरिन बाथरूम सब करा रहे हैं।
जी।
कितनी हमारी नीच सोच है, घटिया सोच है।
जी। जी।
मैं समझता हूँ शायद कोई एक गैर मुस्लिम भी ऐसा काम नहीं कराएगा मुअज़्ज़िन से, एक काफिर मुशरिक भी ये काम नहीं कराएगा जो आज मुसलमाना करा रहे हैं हमारे।
अल्लाहु अकबर। जी जी। जी। जी।
अब बहुत ये अफसोस होता है कि मुअज़्ज़िन अजान देने के लिए रहता बस, और उसकी सैलरी कितनी?
जी। जी जी।
दो हज़ार, तीन हज़ार।
अफसोस।
तीन हज़ार में एक आदमी, आम आदमी का घर नहीं चलता, मुअज़्ज़िन का कैसे घर चल जाता? तीन हज़ार, पंद्रह हज़ार।
पंद्रह हजार है तो भी मुश्किल है सब पंद्रह हजार।
अब वो तीन हज़ार में कैसे चलता, ढाई हज़ार में कैसे चलता, हज़ार पंद्रह सौ में कैसे चलता?
अल्लाह अकबर।
अबू महजूरा रज़ी अल्लाह अन्हु अल्लाह के नबी के मुअज़्ज़िन थे।
जी।
अल्लाह ने मुअज़्ज़िन मुकर्रर किया उनको अजान देने के लिए। आपने चांदी की थैली दी उनको, चांदी की थैली, उसमें पैसे थे चांदी के, अल्लाह के नबी ने दिया। हम मुअज़्ज़िन को क्या दे रहे हैं? दो हज़ार, तीन हज़ार, जिसका बेचारे का एक दिन का खर्चा भी नहीं है वो।
अफसोस अफसोस।
अब ये जो हमारी कौम की गैरत मर गई है, या तो इनके अंदर शर्म हया नहीं है या इनकी गैरत मर गई है, तभी ऐसा करते हैं, मुअज़्ज़िन को ग़ुलाम समझते हैं। और मुअज़्ज़िन किसी को ग़ुलाम नहीं होता कि वो लेटरिन साफ़ करे, बाथरूम साफ़ करे। आदमी अगर कहीं भी लेटरिन करता है, अब मान लो गवर्नमेंट जैसे रहता है, गवर्नमेंट का बाथरूम रहता, वहाँ जाता, पैसे भी देता है, पानी भी डालता है, पैसा देता कि नहीं देता?
सही बात बोले, सही बात बोले।
तो यहाँ मुअज़्ज़िन को पैसा क्यों क्यों जो है वो खुद ही साफ़ करे ना, क्यों नहीं साफ़ करता?
जी जी, मैं भी वही बोला जो साफ करके आना।
घर में घर में घर में उसके लेटरिन रहता, बाथरूम रहता, घर में उसके लेटरिन बाथरूम रहता।
जी। जी। जी।
अब वो लेटरिन बाथरूम कौन साफ़ करता?
जी जी,
खुद वो साफ करता ना।
जी सही है।
तो मस्जिद का लेटरिन बाथरूम क्यों नहीं साफ़ करता वो?
जी जी जी।
क्यों मुअज़्ज़िन को ग़ुलाम समझता है?
जी।
असल बात में क्या है, वो जोरों से पिटा रहता, घर में नहीं चलता, यहाँ आके चलाता, यहाँ आके चलाता।
जी जी। जी जी जी। जी जी जी।
भाई वहाँ जोर के साथ चलाया तब समझ में आता तेरी औकात क्या है।
जी।
वहाँ नहीं चल रहा है, यहाँ आके चला।
जी।
यहाँ क्यों चला रहा है?
जी।
क्योंकि यहाँ मुअज़्ज़िन बेचारा गरीब रहता, कमज़ोर रहता, उसका कौन भी साथ देने वाला है, पूरे एक हो जाते। अब मुअज़्ज़िन को सताने वाले, ये बाकायदा सुन लें, मज़लूम होता है, अगर वो बद्दुआ कर दिया दिल से तो पूरे लोगों का बेड़ा गर्क हो जाएगा। और बद्दुआ मज़लूम जो रहता है, अल्लाह उसके दरमियान कोई आड़ पर्दा नहीं रहता, डायरेक्ट वो दुआ जाती है, डायरेक्ट वो दुआ जाती है, अर्श इलाही से टकराती है और अल्लाह ताला सुनता है। और मज़लूम जो बद्दुआ कर दे तो इसी दुनिया में अल्लाह ताला चाहे तो अजाब दे दे, दे और आखिरत में सख्त अजाब ही है। इसलिए मुअज़्ज़िन की कदर करनी चाहिए। हमारे हिंदुस्तान में अक्सर हम देखते हैं मुअज़्ज़िनों की कदर नहीं है, जबकि मुअज़्ज़िन अगर पढ़ा लिखा हो, अगर सही तालीम हो उसके पास, सही अकीदा है, शिर्क बिदा तो पाँच टाइम का नमाजी है, हाफिज़ कुरान है, आलिम भी है, तो इमाम से ज़्यादा उसकी जो है मकाम ऊँचा है, मैं समझता हूँ जहाँ तक, अगर पढ़ा लिखा है तो, है ना। लेकिन मुअज़्ज़िन को एक ग़ुलाम समझ लेना, उसे लेटरिन बाथरूम करना, ये दुरुस्त नहीं है। इसकी मिसाल देता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलाल रज़ी अल्लाह तआला को मुअज़्ज़िन मुकर्रर किए अज़ान देने के लिए, मुकर्रर किए ना। सबसे पहले मुअज़्ज़िन अज़ान देने वाले बिलाल रज़ी अल्लाह तआला हैं। अल्लाह के नबी ने क्या लेटरिन बाथरूम साफ़ कराया उनसे?
हालाँकि साथ में रहते थे। अल्लाह के नबी अगर लेटरिन बाथरूम के लिए जाते क़ज़ा हाजत के लिए तो साथ में बिलाल क्या करते, लोटा बदना जो भी रहता उस ज़माने में पानी लेकर जाते साथ में, और लकड़ी वगैरह भी साथ में लेकर चलते थे पहले ज़माने में।
जी जी जी।
आज हम मुअज़्ज़िन को कहाँ गिरा दिए? कहाँ गिरा दिए? लेटरिन बाथरूम साफ़ करा रहे हैं। हालाँकि उसका वो काम नहीं है, वो गटर साफ़ करता, दूसरे आदमी को पैसा दे के करानी मस्जिद वालों ट्रस्टियों की ज़िम्मेदारी है।
जी।
ये जितने सदर हैं, जितने खजानची हैं,
नहीं वो नहीं मिला भंगी नहीं मिला म्यूनसिपलिटी वाला नहीं मिला अपना साफ़ करके आया।
खुद साफ़ करना।
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रिया।
मस्जिद का सदर क्यों नहीं साफ़ करता?
जी जी क्या बात बोले क्या बात बोले।
लेटरिन बाथरूम। खजानची क्यों नहीं साफ़ करता?
सही बिल्कुल बिल्कुल सही बोले आप।
सेक्रेटरी क्यों नहीं साफ़ करता?
करना है वो लोग करना है।
ये जितने मेंबर हैं क्यों नहीं साफ़ करते भाई?
जी जी जी।
पूरे लोग अपना पेट साफ़ करते, मस्जिद से क्यों सफाते हैं? क्यों खुद नहीं साफ़ करते?
जी जी
घर में साफ़ करते वहाँ क्यों नहीं साफ़ करते? वहाँ क्यों नहीं साफ़ करते? मुअज़्ज़िन को ग़ुलाम समझे ना? मुअज़्ज़िन ग़ुलाम नहीं हो सकता है।
जी जी
ये इनकी सोच इनकी सोच गिर गई है और बहुत घटिया सोच है ये, और बे बहुत गंदी सोच है ये मुअज़्ज़िन के ताल्लुक से।
जी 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 जी
इसलिए मुअज़्ज़िन से बिल्कुल लेटरिन बाथरूम नहीं साफ़ कराना चाहिए।
जी जी
मुअज़्ज़िन अज़ान देने के लिए है, वो पांच टाइम बुलाने वाला है, अल्लाह की तरफ बुलाता है।
जी जी
अब उससे हम अगर अगर हम लेटरिन बाथरूम साफ़ कराए तो इसका मतलब हम सबसे बड़े नीच हैं, सबसे बड़े घटिया इंसान हैं, हमसे बड़ा गिरा हुआ इंसान कोई हो नहीं सकता है।
जी अल्लाह अल्लाह अकबर।
इसलिए मुअज़्ज़िन से कभी भी लेटरिन बाथरूम बाथरूम नहीं साफ़ कराना चाहिए।
जी जी
और मुअज़्ज़िन का मकाम बहुत ऊंचा है,
जी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रिया।
बहुत। और अल्लाह के नबी ने भी फरमाया, आपको एक हदीस सुना देता हूँ, याद आ गई। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया मुअज़्ज़िन के बारे में? जो मुअज़्ज़िन अज़ान देता ना, जितने लोग हैं उसकी आवाज़ सुनते ना, क़यामत के दिन उसके हक़ में गवाही देंगे।
जी क्या बोल के?
अज़ान देता था ना, उसकी गवाही देंगे, उसके हक़ में गवाही देंगे।
जी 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 जी।
कितना ऊंचा मकाम हमने कहाँ गिरा दिया, लेटरिन बाथरूम साफ करा रहे हैं। कितने नीचे लोग हम, कितने घटिया किस्म के लोग हम हैं कि एक मुअज़्ज़िन से।
ये हाफिज़ साहब अब एक क्वेश्चन है, मस्जिद बहुत बड़ी रहती है, एक एक ही मौसम रहते, तो ऐसे टाइम पे कैसा बहुत तकलीफ़ हो जाती है ना उनको, बहुत तकलीफ़ हो जाती है इसके सिलसिले से कुछ।
हम्म। तो इसमें देखिए, जैसे मस्जिद बड़ी है तो साफ़ सफाई में सबको साथ देना, साफ़ सफाई में सबको देना, खाली मुअज़्ज़िन की जिम्मेदारी नहीं है।
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रिया, इंशाअल्लाह कोशिश, इंशाअल्लाह कोशिश। जी
एक मिसाल देता हूँ, कुत्ता रहता, कुत्ता कुत्ता बैठता तो क्या करता, दुम हिला के साफ़ कर लेता तब बैठता।
जी
दस कुत्ते भी रहे, दसों कुत्ते क्या करते, दुम हिला के साफ़ करते।
हाँ हाँ जी जी माशाअल्लाह मिसाल जी
लेकिन आजकल के मुसलमान पूरा कचरा ले जाके मस्जिद में करते हैं।
जी जी
गोया कुत्ते से भी बदतर हो गए क्या, जानवर से कहीं गुजरे हो गए, अल्लाह के घर में गंदे करते हैं।
जी जी अल्लाहु अकबर।
आ?
जी
क्या समझ रहे कि अल्लाह का घर कोई मकाम नहीं है?
जी जी जी
आ? एक कुत्ता एक जानवर बैठ रहा है, दुम हिला के साफ़ कर रहा है, कचरा ना लगे उसके बॉडी में, आ?
जी जी
अब इंसान अशरफुल मखलूक़ात हो करके वो मस्जिद में जा करके जो है वो ना करे, सफ़ाई ना करे तो कचरा भी ना करे। कचरा क्यों करता भाई? हमने बहुत सारे लोगों को देखा है, पैंट फोल्ड रहते हैं ना पैंट, वो पूरा झाड़ू मारते ला, पूरा कचरा रोड का जैसा झाड़ू मारते ले जाते वो मस्जिद में पूरा कचरा गिराते हैं।
जी जी। हाँ। थोड़े लोग भी देखियो ऐसा कुछ फोल्डिंग निकाल के वहाँ नीचे ये करते जी जी मसले
हाँ हाँ वहाँ कर देते हैं मस्जिद में। तो क्या है, ये गुनाह का काम है।
जी जी
तो मस्जिद की हर शख्स की ज़िम्मेदारी है कि वो मस्जिद को साफ़ करे, क्लीन रखे।
जी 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 माशाअल्लाह बयान है
हाँ अगर मस्जिद को क्लीन नहीं रख सकते आप तो आप गंदगी मत फैलाइए वहाँ।
जी जी जी।
आप गंदगी मत करिए, क्योंकि अल्लाह का घर है, कोई तुम्हारा घर नहीं है, कोई दूसरा घर नहीं है, वो अल्लाह का घर है। कम से कम दिल में तो इतना खौफ आना चाहिए, दिमाग में अल्लाह का डर तो पैदा होना चाहिए।
जी हाफिज़ साहब। जी हाफिज़ साहब अब एक क्वेश्चन था मेरा। लॉन्ग वीडियो हो रहा नेक्स्ट टाइम पाँच या दस मिनट के अंदर ख़त्म कर देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पंद्रह बीस मिनट का होने दो। अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट टाइम इसका ख्याल रखना है हमना। तो अब एक देखें मैं खाली जो मैकेनिक काम करने वाले जो हैवी काम करते जैसे मिस्त्रियाँ जो भी नमाज़ को नहीं आती करीब के मस्जिद को पायखाने को आ जाते तारत खाने को आ जाते मैं देखा हूँ। इसके सिलसिले से कुछ।
देखिए ये बहुत गलत बात है कि अगर आदमी सिर्फ मस्जिद में आए, लेटरिन बाथरूम करके चला जाए, नमाज ना पढ़े।
अल्लाह अकबर। मैं देख हूँ अभी साहब बहुत जना को देखी मैं जो भी बात कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह मैं आधा इंडिया फिरी हूँ ये सब मैं देख को कलेक्ट कर लेकर रख लियो ये ये सब क्वेश्चन है मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह।
हाँ मैं हम्म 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 नहीं तो ये गलत बात है।
जी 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 सब ऑब्जर्वेशन करें मैं।
जो मस्जिद है, पहली बात तो मस्जिद का लेटरिन बाथरूम जो है वो इमरजेंसी के लिए बनाया जाता है।
जी जी जी।
कोई मेहमान आ गया बाहर से, कोई मेहमान आया, वो इमरजेंसी की बात हो रही है, हर किसी के लिए नहीं है लेटरिन बाथरूम।
जी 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 जी।
आजकल कैसा सिस्टम है, पूरे लोग क्या करते हैं, वहाँ जा कर के लेट, लेटरिन बाथरूम करते हैं।
इससे हदीस क्या तो साबित है? इससे क्या तो जी जी जी।
जरा एक मिनट आप बात सुनिए पहले।
जी माफ़ी साहब।
लेटरिन बाथरूम पूरे लोग जाकर वहाँ करते हैं, नमाज पढ़ने वाले भी बेनमाजी भी सब भी जाके वहाँ क्लीन करते अपना पेट सब।
जी।
क्यों भाई घर में क्यों नहीं करके जाते, बाहर क्यों नहीं करके जाते?
जी जी
क्यों? मोजिन को गुलाम से, मोजिन हमारा गुलाम है ना, वो साफ करेगा, हम सैलरी देते हैं।
जी
अरे क्या सैलरी देते, तीन हज़ार दो हज़ार देते हैं, उसे घर चलता तुम्हारा, क्या तुम समझ रहे हैं?
जी।
तो जाहिर सी बात है ये गलत, बहुत गलत सोच है और बहुत ये घटिया किस्म की आदत है।
जो मस्जिद को नमाज़ को नहीं आता वो लेटरिन को बाथरूम को भी नहीं आना चाहिए वाशरूम के ऐसे। क्या बोलते हैं हज़रत? मेरा मेरा ये है।
मैं तो कहता हूँ इसको तो शर्म से पानी में चुल्लू भर लेकर के डूब के मर जाना चाहिए, ना करे।
चुल्लू भर में डूबता नहीं था जी एक सेकंड
पानी रहता ना उसमें डूब के मर जाए ऐसा आदमी,
क्या वजह से क्या वजह से मरना उन्हें? क्या नमाज़ को नहीं आ रहा बोल के? क्या बे नमाज़ खाली लेटरिन बाथरूम को आ रहा
बेशर्म आदमी ऐसे लोग। हाँ तो ऐसे ऐसे लोग बहुत बेगैरत आदमी बेशर्म लोग होते हैं। क्यों खौफ रहता तो
नहीं इनको खुदा का खौफ नहीं था क्या? अरे हमें नमाज़ को नहीं जाते रे कैसा मस्जिद को लेटरिन बाथरूम को जाना जी जी जी।
अब इनको डर वर नहीं है क्योंकि इन्हों क्या करते बड्डियाँ खाते सूद खाते ना वो पेट भरा रहता अब उससे उनका माइंड डिवर्ट रहता वो डाइवर्ट रहता वो मस्जिद नहीं जाते शैतान हकालता उनको।
जी। और जब तक उन्होंने दीन में कुर्बानियाँ नहीं ये करेंगे जब तक उनमें दीन नहीं आएगा।
नहीं नहीं नहीं।
जी जी जी।
दीन कुर्बानी माँगता भाई।
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह।
आप खाली लेटरिन बाथरूम करके गए और उसके बाद नमाज़ नहीं पढ़े तो फिर क्या?
नहीं हमें नमाज़ हमको आना बोले तो दिल नहीं बढ़ रहा वही बोले तो क्या तू नेक काम करे तो बढ़ता ना रे भाई।
हम्म।
सूद खाने से बच्चे हराम खाने से बच्चे चोरी करने से बच्चे झूठ बोलने से बच गीबत बोलने से बच जब जाके तेरे में नमाज़ आएँगी क्या तो भी थोड़ा बहुत दीन का ये आएगा। चुचुके गया
हम्म।
मुझे नमाज़ आ जाना मेरे में तो कैसा हाफिज चुचुके आज मैं बयान ही नहीं सुन रहा तू बयाना की क्लिपांश नहीं देखता तो बयान तेरे को इंटरेस्ट कहाँ लगता?
हम्म। हम्म। नहीं भाई देखो कैसा है?
हर चीज़ की आदत रहना नहीं चाहे हाफिज साहब क्या बोलते?
अब जो इंसान जो इंसान खाना खाता हर इंसान को ज़रूरत है खाना खाने की।
जी। जी। जी।
क्या खाना अपने आप चले जाता पेट में?
जी।
अपने आप पेट में नहीं जाता।
नहीं नहीं माशाअल्लाह माशाअल्लाह
हमें क्या करते हैं? उसको हाथ से ऐसे मिक्सिंग करते हैं।
जी।
दाल चाह है या गोश्त है सालना है तो उसको चावल के साथ मिक्सिंग करते हैं।
जी। जी जी। खाना खाना।
हाथ से मिलाते हैं।
जी।
हाथ से मिलाते हैं। हाथ से मिला करके फिर क्या करते हैं? वो मुँह तक ले जाते हैं।
जी जी जी।
ऐसा मुँह में डालते हैं।
जी।
मुँह में डालने के बाद क्या करते हैं? दांता से क्या करते हैं? कूचते इसको, पीसते हैं, कुटाई करके फिर उसको में निगलते हैं। कितना मेहनत करते हैं? कितना मेहनत करते हैं?
अल्लाहु अकबर।
खाने के लिए कितना?
जी।
इतना मेहनत करते हैं। नमाज़ पढ़ने के लिए क्या तेरी गैरत मर गई है?
जी।
इसका मतलब तेरे अंदर हया शर्म क्या भी नहीं है।
जी।
खुदा का खौफ अल्लाह का डर नहीं है।
अल्लाह
तू लेटरिन बाथरूम करने आता, सिर्फ़ इसका मतलब क्या तू बेगैरत है?
जी।
बेगैरत इंसान ऐसे ही करता।
जी।
बेशर्म लोग ऐसे ही करते हैं। उनको क्या भी सुनाओ, अल्लाह के नबी की हदीस है, जब तुम, तुम्हारे अंदर हर हया और शर्म ख़त्म हो जाए, हया और शर्म ख़त्म हो जाए तो जो चाहो तुम करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा ऐसे इंसान को।
अल्लाहु अकबर। जी।
तो ऐसे इंसान को चाहिए कि पहले वो लेटरिन बाथरूम वहाँ करे ना मस्जिद में।
जी जी।
जितने लोग मुसल्ले आते हैं तो पहले तो वो इमरजेंसी के लिए है, कोई बाहर से मेहमान आए उनके लिए है, हर किसी के लिए मुसल्लियों के लिए नहीं है।
ना करे जी। जी जी जी। जी। जी।
मुसल्लियों को चाहिए कि अपने घर से फरागत होकर के लेटरिन बाथरूम करके जाएं, मस्जिद न को करें, गंदगी ना करें, क्योंकि अल्लाह का घर है।
जी। अल्लाह
और लेटरिन बाथरूम तो पहली बात वहाँ जो बनाया गया इमरजेंसी के लिए बनाया जाता है, बाहर से मेहमान आए तो उसके लिए है, बाकी हर किसी के लिए नहीं है।
अल्लाह
अब यहाँ का क्या करते हैं लोग, घर से निकलते गाड़ी लिए चले आए, वहाँ लेटरिन आए, बाथरूम करके चले, नमाज़ नहीं पढ़े।
जी जी जी।
ऐसी हालत है लोगों की।
सही।
तो इससे परहेज़ करना चाहिए, बचना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको नेक अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और मस्जिद का अदब एहतराम रखने की और समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन।
शुक्रिया हाफिज़ साहब। देखो भाई इतना अच्छा कहने का पूरे वीडियो उन्नीस मिनट का बीस मिनट के वीडियो के अंदर इतनी बात है।
<clears throat> नमाज़ को आना चाह रहे तो उसमें ये रहते आपके कंट्रीब्यूशन रहता। बयाना सुनना बोले तो उसमें भी कंट्रीब्यूशन रहता। हर चीज़ में तुम्हारी जब तक मेहनत नहीं लगती, जब तक वो चीज़ तुम्हारे अंदर नहीं आती। सिंपल बोलना बोले तो। शुक्रिया एवरीवन।